एक ऐसी महिला है जिसने जिस भी वेक्ती से शादी की उसकी पूरी जिनगी बरबाद कर दी इस महिला ने 11 साल में आठ पूरुषों से शादी की ये मामला तेलंगना राज्य का है जहां एक के बाद एक आठ पूरुषों को शादी का जीवन भर पचतावा होगा एक महिला ने इन 8 लोगों को जीवन पूरी तरह से बरबाद कर दिया मीडिया रिपोर्ट के अनुसार महिला ने जिन पूरुषों से शादी की उनकी उम्र काफी जादा होती थी इस सारे पूरुष वरिश तत्यक की ख्रेणी में आते थे ये महिला कुछ समय में उन पूरुषों का विश्वाद जीती थी और फिर शादी करके उनके घर का सारा नगदी और जेवर लेकर फरार हो जादी थी इस महिला का नाम मौनिका मलिक बताया जा रहा है मौनिका ने सबसे आखिरे में 66 वर्षिय पूरुष जुगल किशुर से शादी की थी ये कवी नगर के एक ठेकेदार है इनके पास काफी रुपया पैसा और जेवराद था मौनिका ने सबसे पहले इन्हें अपने घुसन के जाल में फसाया और शादी की थी इसके बाद कुछ दिन तक उनका विश्वास जीता इस दौरान वो सारे नगदी जेवरात इखटा करती रही और फिर एक दिन इसे लेकर फुर हो गए जुगल किशुर ने एक साल पहले ही अपनी पत्नी को खोया था इसके बाद उन्होंने मौनिका से शादी की थी मौनिका उनसे 25 साल चोटी थी विवा की सायटों के माधियम से मौनिका ने जुगल किशुर से संपक किया था शादी के दो महिने बाद जब एक सुबह जुगल किशुर जाक कर उठेए तो उन्होंने अपने घर को लुटा हुआ पाया चुगल किशोर ने बताय कि मॉनिका उनके घर के सारे गहने और 15 लाक रुपए नकद लेकर फरार हो गए जी CCTV फूटेज में मॉनिका के कर्थूर का खुला सा हुआ किशोर ने बताय कि मॉनिका के भागने के बाद जब उनने दिल्ली की उसी मेट्रोमोनियल एजनसी सप्रक् terms जहां से मॉनिका ने उनसे संप Parquya था तो मालिक ने उन्हें धमकई दी और 20 लाक रुपए भी माँगे इसके बाद किशोर ने मॉनिका की पिछले पती की खोज की, वहां से पता चला कि मॉनिका उनसे भी काफी रुपे लूट कर भागी थी इसी वेवाहिक एजनसी ने मॉनिका की पिछली शादी भी ताई के थी इसके बाद किशुर पुलिस की पास गए और गहन जाज की गई पुलिस ने बाद में केस का खुलासा करते हुए बताया कि मौनिका ने पिछले 11 वर्सों में 8 वरिष्ट नागरीकों से शादी की थी